नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे ब्रेड से गुलाब जामुन। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, एक बार ज़रूर बनाएँ। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए ब्रेड के स्लाइसेस। इसके किनारों को मैंने काट दिया है, जैसे ब्राउन पार्ट जो है, क्योंकि गुलाब जामुन सॉफ्ट होता है और इसका जो किनारा होता है वो बहुत हार्ड होता है, तो इसलिए इसके किनारे को कट कर देना है। और हाथ से छोटे छोटे टुकड़े में काट सकते हैं, तोड़ सकते हैं, या आप मिक्सी जार में भी इसे हल्का चला लीजिएगा तो ये बहुत छोटा छोटा पार्ट में हो जाएगा। तो इसी तरह से हम बारीक बारीक कट कर लेंगे, तोड़ लेंगे। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है ये और छोटा छोटा पार्ट है। इसमें हमने आधा कप दूध है, बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर वाला है ये दूध। तो थोड़ा थोड़ा दूध दे करके इसे अच्छी तरह से हम गूंदेंगे आटा की तरह, एक बार में नहीं डालेंगे। तो इसी तरह से दो दो तीन तीन चम्मच डाल करके इसको हम हाथ से ही देखेंगे कितना इसमें दूध और जाएगा और इसे हम गूंदते जाएँगे। इसको एक डो फॉर्म में बनाना है। तो ये इस छोटे कप से आधा कप ये दूध है। तो इसे इस तरह से देखिए, अब इसे ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम चाशनी बनाएँगे। किसी बर्तन में हम एक कप चीनी लेंगे और उसी कप से दो कप पानी डाल देंगे। ये एक कप हुआ और ये दूसरा कप। अब गैस ऑन करके इसे चलाएँगे। जब तक हमारा चीनी घुले नहीं तब तक इसे हम चलाते रहेंगे। तो इस तरह से इस चाशनी बनाना है। चाशनी कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, बस चिपचिपा होना चाहिए, जैसे कि हाथ में। इसमें चार छोटी इलायची को भी क्रश करके डाल देंगे, जिससे इसमें फ्लेवर आ जाए इलायची का। तो यह भी बहुत पतला है, इसे थोड़ा सा और पकने देंगे। छः सात मिनट और हुआ है। अब ब्रेड के जो आटे को हम अच्छी तरह से फिर मिक्स कर लेंगे एक मिनट, ताकि ये और सॉफ्ट हो जाए। अगर आपको हार्ड लग रहा है तो इसमें एक दो चम्मच और दूध डाल करके इसे सॉफ्ट कर लें। देखिए इस तरह से देखना है कि हमारा आटा सॉफ्ट है या नहीं। अब इसे छोटे-छोटे जो भी साइज आपको चाहिए तो उस हिसाब से आप इसके बॉल्स बना लें, तोड़ करके इकट्ठा रख लें। फिर इसे हमें बॉल्स बनाने हैं।
तो इसको हम अपने हथेली में इस तरह से गोल गोल करके और इसे चिकना करेंगे। और इसमें हम बीच में किशमिश है ना, वो डालेंगे। आप इसके अंदर में किशमिश के जगह पे और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, या नारियल का बुरादा है उसमें भी हल्का चीनी डाल के उसे भी बीच में डाल सकते हैं। मैं यहाँ सिर्फ किशमिश डाल के इसे अच्छी तरह से इसके बॉल्स बना करके रखते जाऊंगी। और इसी तरह से दूसरा भी है गोला, हथेलियों में इसे चिकना कर लेना है और उंगली के हेल्प से हल्का दबा के दो किशमिश, अगर बड़ा बड़ा किशमिश है तो एक, अगर छोटा हो तो दो डाल दीजिए। और इसे इसी तरह से गोल गोल गुलाब जामुन के शेप में डाल दीजिए। तो इसी तरह से ये बनाना आसान है। और खोए वाला गुलाब जामुन तो खैर बहुत ही टेस्टी होता है, पर ये भी कम नहीं होता, ये भी बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसी तरह से सारे बॉल्स बन करके यहाँ रेडी है। तो अब यहाँ हम डाल देंगे, घी को गर्म करेंगे और इसमें एक एक करके दस से ग्यारह डाल देंगे हम इसके बॉल्स को। और उसे हमें फ्राई करना है और इसमें अच्छा टाइम लगाना है, क्योंकि अंदर से इस कच्चा नहीं होना चाहिए। मीडियम फ्लेम में ही इसे हम गोल्डन कलर में लाना है इसे, इस बॉल्स को। समय लगेगा, धीरे धीरे इसे पलटते ही रहना है ताकि एक सार चारों साइड एक तरह का ही कलर आए, इसे छोड़ना नहीं है। तो इसे अब फिर हम निकाल लेंगे दूसरे प्लेट में और दूसरा बैच जो है तो उसे भी हम डाल करके उसे भी हम फ्राई करेंगे। तो इस तरह से हम दूसरा बैच भी डाल देंगे और इसे भी हम गोल्डन फ्राई कर लेंगे। इसे भी चलाते हुए। तो यहाँ पे हमने सबसे बड़े साइज़ का जो ब्रेड का स्लाइस था वो लिया और वो आठ पीस था। आठ पीस स्लाइस में हमने बाईस पीस का गुलाब जामुन तैयार किया है। तो इस तरह से ये भी दूसरा बैच भी रेडी हो गया।
ये हो गया इसके बॉल्स तैयार। चाशनी बिल्कुल गर्म होना चाहिए और गर्म चाशनी में ही इस बॉल्स को डाल देना है और इसे दबा दबा करके दो तीन मिनट इसे रस के अंदर दबा दबा देना है इसी छलनी से। और इसके बाद हमें ढक करके रख देना है पूरे एक घंटा के लिए। और ये एक घंटा के बाद इसके ऊपर हमने बादाम से गार्निश किया है और ये बिल्कुल सॉफ्ट सा गुलाब जामुन बन करके तैयार है ये। ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।